की बात करें तो लोगों में भी यहाँ बेहद उत्साह है। हालांकि हिमाचल में जिस तरह आपने कहा कि जो सुबह का मौसम है सर्द ज़रूर रहता है, लेकिन सियासत जो गरमाई हुई है, लोगों में भी यहाँ पर उत्साह ज़रूर दिखा। आठ बजे से वोटिंग स्टार्ट होनी थी, लेकिन साढ़े सात बजे से ही लोग जो है यहाँ पर लाइनों में मौजूद थे। मैं अभी की आपको यहाँ की तस्वीरें दिखाना चाहूँगी। जिस पोलिंग स्टेशन में मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर जो है इतनी लंबी लाइनें जो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगी हुई है। लोग जो है वोट कास्ट करके यहाँ पर आ रहे हैं। लगातार जो अगर हम बात करें यहाँ पर वोट कास्ट करके लोग आ रहे हैं और लाइनों में भी यहाँ पर जो है लगातार लाइनें जो है वो लंबी ज़रूर यहाँ पर होती जा रही है। अगर हरमन यहाँ की बात की जाए तो माहौल लोगों में ज़रूर उत्साह का है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि लाइनों में जो है वरिष्ठ वोटर्स भी है, युवा वोटर्स भी है, यंग वोटर्स जो पहली बार वोट कास्ट करने वाले हैं वो लोग भी यहाँ पर जो है सुबह सुबह वोट कास्ट करने के लिए आए हुए हैं। अगर कुल्लू के बाकी पोलिंग स्टेशंस की भी मैं बात करूं हरमन, तो यहाँ पर ज़रूर आपको ये देखने को मिलेगा कि सुबह के मौसम में, इस सर्द मौसम में भी जो हिमाचल की जनता है उन्हें वोटिंग को लेकर बेहद उत्साह है। यहाँ पर जो वोटर्स है उनसे हम बातचीत करने की कोशिश करते हैं कि उनसे जानते हैं कि ये जो महापर्व है, वोटिंग का दिन है आज, उसको लेकर यहाँ पर क्या कुछ रहने वाला है। आ, सर, अगर बात की जाए कितना उत्साह है आज वोटिंग को लेकर?
नमस्कार जी, उत्साह तो आज पूरा है वोटिंग को लेकर और आप देख रहे हैं भीड़ सुबह से ही यहाँ पर आज लगी हुई है। तो सुबह आठ बजे से ही आज लोग साढ़े सात बजे ही लोग लाइनों में आके अपनी इस वोटिंग पावर को आज जो डेमोक्रेटिक कंट्री है जिसे भारत देश कहा जाता है, तो आज लोगों में ये खासा उत्साह देखा जा रहा है।
जी। और यहाँ पर जो युवा वोटर्स हैं उनसे भी बातचीत करने की कोशिश करते हैं। आप, आपका नाम क्या है?
दीक्षांत।
दीक्षांत, पहली बार वोट डाल रहे हैं?
Yes ma'am.
क्या उत्साह रहता है पहली बार वोटिंग जब आप करते हैं, किस तरह से लग रहा है, क्योंकि सुबह ही आप आ गए हैं यहाँ पर लाइन में खड़े हुए हैं?
ये मेरा पहला वोट है, तो मैं काफ़ी एक्साइटमेंट था कि कैसा होगा क्या होगा यहाँ पे। यहाँ के देखा लोग लाइनों में लगे हैं सुबह से, तो पहला वोट देना बहुत गर्व की बात है मेरे लिए और अपने देश के लिए। तो मैं चाहता हूँ कि आगे जितने भी बच्चे हो, यानी जिनका आज नया वोट है, यानी फर्स्ट वोट है, वो सभी जाएं और आगे वोट दें। बस।
बिल्कुल, आप देख सकते हैं कि महिलाओं की जो लाइन है वो भी कितनी लंबी यहाँ पर है। महिलाएं भी जो है सुबह सुबह यहाँ पर अपना वोट कास्ट करने के लिए लाइंस में खड़े हुए हैं। अंदर जो वोटिंग की प्रक्रिया है उसे अमल में लाया जा रहा है और लोग जो है वोट डालकर यहाँ पर बार-बार जो बाहर आ रहे हैं और जो नए वोटर्स हैं, नई जो लाइंस है वो भी यहाँ पर इंक्रीज हो रही है बार-बार।
तो हम ये ज़रूर कहेंगे हरमन कि यहाँ पर हिमाचल में जो लोगों का उत्साह है वोटिंग को लेकर वो ज़रूर देखने को बन रहा है, क्योंकि लोगों को लग रहा है कि इस बार सत्ता में कौन आएगा कौन नहीं। आज ये जो जनता है वो यहाँ की डिसाइड करने वाली है कि किसे वो सत्ता की चाबी जो है वो सौंपने वाली है। जनता जो है, आज जनता का दिन है, आज जनता के हाथ में जो पावर रहती है वोटिंग पावर, वो यहाँ पर जनता वो प्रयोग करने वाली है। मैं आपको कुछ तस्वीरें जो है इस पोलिंग स्टेशन की वो दिखाना चाहूँगी कि किस तरीके से जो है वोटिंग की प्रक्रिया जो है यहाँ पर अमल में लाई जा रही है।